नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कुटज के फ़ायदों के बारे में। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। कुटज भारत की बहुत ही प्रचलित और प्राचीन औषधि है। यह भारत के पर्णपाती वनों में 1000 मीटर तक की ऊंचाई पर पाया जाता है। बरसों से कुटज का प्रयोग दस्त से लेकर घुटनों के दर्द के इलाज के लिए किया जा रहा है। सच कहा जाए तो हर मर्ज का इलाज छुपा है इस औषधि में। आप भी कुटज का इस्तेमाल कई रोगों को ठीक करने में कर सकते हैं। आयुर्वेद में प्राचीन ग्रंथों में कुटज की बहुत चर्चा मिलती है। पेट खराब होने पर, बार बार दस्त जाने पर, दस्त के साथ खून आने की बीमारी, पित्त आदि की स्थिति या फिर पेट में मरोड़ के साथ दस्त होने पर कुटज का सेवन बहुत ही लाभकारी होता है। यह स्वाद में कड़वा होता है। इस वर्ष का पत्ता, छाल और बीज बच्चों से लेकर बुजुर्ग तक के बीमारियों के लिए बेहद ही उपयोगी है। अब फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ कि यह किन किन चीज़ों में आपको फ़ायदा पहुँचाएगा। पहला है दांत दर्द। दांत के दर्द में कुटज की छाल का गाढ़ा बनाकर कुला करने से लाभ मिलता है। अगर आपके दांत में बहुत ही अधिक मात्रा में दर्द हो रहा हो तो आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। इसके अलावा फ्रेंड्स, दस्त पाँच दस मिलीग्राम कुटज छाल के रस में एक चम्मच शहद मिलाकर दिन में तीन बार सेवन करने से दस्त में फ़ायदा मिलता है। इसके अलावा पेचिस 40 ग्राम कुटज की छाल को 400 मिलीग्राम पानी में उबाल लें। जब एक गाढ़ा एक चौथाई रह जाए तो इसे छानकर इतना ही अनार का रस मिला लें। इसे आग पर गाढ़ा कर लें और 6 ग्राम की मात्रा में छाछ के साथ सुबह शाम मिलाकर पिएं। इससे पेचिस में लाभ मिलता है। इसके अलावा कुटज के बीज को 50 मिलीग्राम जल में उबाल लें। इसे छानकर शहद मिलाकर दिन में तीन बार पिलाने से पित्त विकार के कारण होने वाले दस्त से लाभ मिलता है। इसके अलावा खूनी बवासीर 10 ग्राम कुटज की छाल को पीस लें। इसमें दो चम्मच शहद या मिश्री मिलाकर सेवन करने से खूनी बवासीर में लाभ मिलता है। इसके अलावा कुटज की छाल का गाढ़ा बना लें। इसे 15-20 मिली मात्रा में 5 ग्राम गाय का घी तथा 1 ग्राम सोंठ को मिलाकर सुबह और शाम पिए। इससे बवासीर में होने वाले खून के बहाव को रोका जा सकता है। इसके अलावा बात करते हैं अगले फ़ायदे की, जो कि है पथरी। पाँच ग्राम कुटज की जड़ की छाल को दही में पीस लें। इसे दिन में दो बार सेवन करने से पथरी टूट टूट कर निकल जाती है। कुटज का इस्तेमाल करने से पथरी को निकालने में आसानी होती है। इसके अलावा कुटज के सेवन से डायबिटीज़ को भी ठीक किया जा सकता है। कुटज, रोहिणी, बहेड़ा, खेत शाल, सतीवन और कबीला के फूलों को बराबर भागों में लेकर चूर्ण बना ले। इसके दो पाँच ग्राम चूर्ण में दो चम्मच शहद मिलाकर सेवन करने से कफ और पित्त से होने वाली डायबिटीज़ में लाभ मिलता है। इसके अलावा कुटज के फूल या पत्ते का चूर्ण बना ले। इसे दो तीन ग्राम मात्रा में सेवन करने से डायबिटीज़ में लाभ होता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, लिंग की कमजोरी, छः ग्राम कुटज के बीज को करीब 12 घंटे भैंस के दूध में भिगोकर रखें। इसे पीस लें और अपने प्राइवेट पार्ट पर लेप बनाकर इसे पट्टी से बांध लें। कुछ देर के बाद गुनगुने जल से धो दें। कुछ दिन तक नियमित रूप से ऐसा करने से लिंग की कमजोरी दूर होती है और लिंग में तनाव आता है। इसके अलावा कुष्ठ रोग, 10 ग्राम कुटज की छाल को जल में पीस लें। इसे दिन में तीन बार सेवन करने से कुष्ठ रोग में लाभ मिलता है। इसके अलावा घाव सुखाने में भी कुटज आपकी काफ़ी ज़्यादा सहायता करता है। कुटज की छाल का घड़ा बनाकर घाव को धोने से घाव भर जाता है। कुटज के बीज का पेस्ट बना लें। इसका लेप करने से घाव, कुष्ठ रोग सहित अन्य संक्रामक रोगों में लाभ होता है। इसके अलावा अगर आपको फफोले हो गए हैं तो आप उसमें भी कुटज का प्रयोग कर सकते हैं। कुटज की छाल को चावल के पानी में पीसकर लेप करें। इससे फफोले तथा फुंसियों में लाभ होता है। इसकी ताज़ी छाल का प्रयोग अधिक लाभकारी होता है। इसके अलावा एक्जिमा, अगर आपको एक्जिमा की समस्या है तो आप कुटज का इस्तेमाल कर सकते हैं। कुटज का दूध अथवा इसके पत्ते या फिर इसकी छाल का पेस्ट बना लें। इसे एक्जिमा, खुजली, त्वचा में होने वाली सूजन इत्यादि अन्य त्वचा रोगों में लाभकारी होता है। इसके अलावा बुखार, बुखार को ठीक करने में कुटज आपकी काफ़ी ज़्यादा सहायता करती है। कुटज के बीज को घी में पका लें। इससे शरीर पर हल्के हाथों से मालिश करने से तेज बुखार और शरीर की जलन की समस्या में राहत मिलती है। इसके साथ ही अंगों में आराम महसूस होता है। इसके अलावा सूजन, कुटज के तने की छाल को पीसकर लगाने से पूरे शरीर की सूजन ठीक हो जाती है। इसके अलावा शरीर की जलन, शरीर की जलन को ठीक करने के लिए कुटज काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होता है। जलन की स्थिति में शरीर में पित्त दोष बढ़ जाता है। ऐसे में कुटज में पाए जाने वाले पित्त शामक एवं शीत गुण के कारण यह शरीर की जलन को कम करने में लाभदायक होता है। इसके अलावा सांप के काटने पर भी कुटज का इस्तेमाल कर सकते हैं। सांप के काटने पर होने वाली सूजन का उपचार करने के लिए कुटज फल को पीस लें, इसे काटने वाले स्थान पर लेप किया जाता है तो इससे आपको काफ़ी लाभ होगा। इसके अलावा पेट दर्द होने पर भी कुटज आपको काफ़ी ज़्यादा लाभ पहुंचाता है। पाचन तंत्र के सही प्रकार से काम न करने के कारण अक्सर पेट में दर्द की शिकायत सामने आती है। ऐसे में कुटज के गुण के कारण यह पाचन को स्वस्थ कर पेट दर्द से राहत दिलाने में मदद करता है। इसके अलावा ये पेशाब की जलन को दूर करने में भी काफ़ी ज़्यादा सहायता करता है। कुटज के फल के सेवन से पेशाब की जलन को भी कम किया जा सकता है, जो कि वात और पित्त दोष के असंतुलित होने के कारण होती है। कुटज के फल में त्रिदोष शामक गुण पाए जाने के कारण यह इस अवस्था में लाभ पहुंचा सकता है। तो देखा दोस्तों आपने, ये थे कुटज के फ़ायदे। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you friends, मिलते हैं अब अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।